Hello everyone, myself Sunil Kumar PuMa. आप देख रहे हैं Gyanoday 4U latest job YouTube channel. Friend, इसमें सभी डिपार्टमेंट की लेटेस्ट गवर्नमेंट व प्राइवेट वैकेंसियों के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। और फ्रेंड, इसमें किसी भी डिपार्टमेंट के किसी भी प्रकार के फेक इंफॉर्मेशन की जानकारी नहीं दी जाएगी। जो भी जानकारी आपको दी जाएगी वो उस डिपार्टमेंट से रिलेटेड होगी और बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन होगी। क्योंकि फ्रेंड, हमने देखा है यूट्यूब पर ऐसे बहुत सारे चैनल होते हैं जो कि किसी भी डिपार्टमेंट की वैकेंसी के नोटिफिकेशन आते ही बहुत सारे अफवाह युक्त वीडियो बना देते हैं, जिससे कि जिससे कि कोई भी स्टूडेंट हो वो देखकर परेशान हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे हैं, उनका उद्देश्य होता है कि हमारे वीडियो पर व्यूज़ आए और हमारा चैनल ग्रो हो, लेकिन वो किसी अदर स्टूडेंट के बारे में कुछ नहीं सोचते हैं। तो फ्रेंड, हमारा उद्देश्य है कि आपको सही जानकारी मिले। इसीलिए फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं नवंबर 2021 में Rajasthan police constable की आई हुई बम्पर वैकेंसियों के बारे में, जो कि ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है और मेल तथा फीमेल कैंडिडेट के लिए है। और फ्रेंड, जिसके लिए आप किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं इंडिया में, चाहे वह राजस्थान हो या एनी अदर स्टेट से, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड, यही आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। और फ्रेंड, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे channel Gyanoday 4U में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वैकेंसियों के बारे में आपको अपडेट मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, अब हम जानकारी लेते हैं कि Rajasthan police constable की कितनी वैकेंसियां आई हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं Rajasthan police constable के लिए टोटल चौवालीस सौ अड़तीस पोस्ट के लिए धमाकेदार वैकेंसी आ गई है। और यह वैकेंसी पूरे ऑल इंडिया के किसी भी स्टेट के लिए है और यह मेल व फीमेल बोथ स्टूडेंट के लिए एलिजिबल है। तो चलिए फ्रेंड, अब इसके बारे में डिटेल में जानते हैं कि इसके इम्पोर्टेंट डेट क्या है और इसकी एज लिमिट क्या है, एप्लीकेशन फ़ी क्या है और, और सारी इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, जो कि क्वालिफिकेशन इसका क्या है, ये सारी जानकारी लेते हैं। और फ्रेंड, हमारे न जाने कितने भाई बहनों ने आशा किया था कि इस वर्दी के लिए। तो फ्रेंड, आप सभी से हमारा यही रिक्वेस्ट है कि इसमें आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, और क्योंकि अब की बारी आपकी पारी।
तो चलिए फ्रेंड, Rajasthan police constable की जो टोटल चौवालीस सौ अड़तीस पोस्ट है, इसके बारे में आगे हम क्या-क्या जानने वाले हैं, एक शॉर्ट इंफॉर्मेशन दे देते हैं एक टेबल के थ्रू। देखिए इसके बारे में हम जानने वाले हैं सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट क्या है इसकी, यानी कि इसके जो फॉर्म अप्लाई करने के फॉर्म अप्लाई करने के जो स्टार्टिंग डेट क्या है और इसकी लास्ट डेट क्या है और इसकी एज लिमिट क्या है, यानी कि लास्ट डेट तक। और देखिए इसके बारे में फ़ीस के बारे में जान लेते हैं कि राजस्थान स्टेट के लिए क्या है और एनी अदर स्टेट के लिए क्या है फ़ीस, और बहुत सारे जो भी कांस्टेबल की एलिजिबिलिटी है उसके बारे में जानेंगे और वैकेंसी के बारे में डिटेल में जानेंगे और देखेंगे आगे कि इसके लिए पुलिस कांस्टेबल के लिए फिजिकल स्टैंडर्ड क्या है और इसके जो रनिंग की जो कांस्टेबल जनरल की है इसके बारे में जानकारी लेंगे और इसके सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसके एग्ज़ाम के पैटर्न क्या है और सिलेबस क्या है, इन सारी जानकारी को आगे देखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि इसके इम्पोर्टेंट डेट में start date of apply form, तो इसके फॉर्म अप्लाई के लिए कब से शुरू हो गया है, 10 नवंबर 2021, यानी कि आज के दिन से ही इसका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है। और फ्रेंड इसका जो लास्ट डेट क्या है, इसकी लास्ट डेट है 3 दिसंबर 2021। तो चलिए फ्रेंड आप आज से ही फॉर्म अप्लाई करना शुरू कर दीजिए। जितने भी कैंडिडेट इस कांस्टेबल पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और अपना सारा डॉक्यूमेंट चेक कर लीजिए, यदि आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म ज़रूर भरें। और देखिए फ्रेंड अब देख लेते हैं एज लिमिट क्या है, एज वन वन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, यानी कि 1 जनवरी 2022 तक इसकी एज लिमिट क्या है मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट के लिए। देखिए फ्रेंड इसमें पोस्ट नेम देखिए कांस्टेबल जनरल, कांस्टेबल जनरल और कांस्टेबल टेलीकॉम, कांस्टेबल बैंड और कांस्टेबल ड्राइवर, यानी कि चार कैटेगरी की पोस्ट है और इसकी अलग-अलग मेल की कितनी है और फीमेल की कितनी है एज लिमिट। आप देख सकते हैं कि इसमें मिनिमम एज मेल और फीमेल दोनों के लिए सेम है। कितना है, एक एक दो हज़ार चार, यानी कि 1 जनवरी 2004 को इसका बॉर्न हुआ हो, यानी कि उसका जन्मदिन 1 जनवरी 2004 के पहले ना हो, यानी कि ये मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए। तो और देख लेते हैं, देखिए इसमें मेल कैटेगरी के लिए कितना होना चाहिए, दो एक उन्नीस सौ अट्ठानवे, यानी कि कितने वर्ष होने चाहिए, 23 साल होनी चाहिए। और वहीं पे देख सकते हैं कि ये फीमेल कैटेगरी में दो एक उन्नीस सौ तिरानवे है।
तो फ्रेंड मेल कैटेगरी के लिए मैक्सिमम एज कितना होना चाहिए? तेईस साल होना चाहिए और मिनिमम अठारह साल होना चाहिए। वहीं पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम एज फीमेल, फीमेल के लिए कितना होना चाहिए? दो एक उन्नीस सौ तिरानवे, यानी कि अधिकतम फीमेल कैटेगरी के लिए एज कितना होना चाहिए? अट्ठाईस साल दिया है। और वहीं पे देखिए ये दोनों तो जो तेईस साल और अट्ठाईस साल जो दिया है ये कांस्टेबल जनरल, कांस्टेबल टेलीकॉम और कांस्टेबल बैंड के लिए है। और वहीं पे देख सकते हैं कांस्टेबल ड्राइवर के लिए मिनिमम एज कितना है, वो तो अठारह साल ही है। और मैक्सिमम एज फीमेल कैटेगरी के लिए कितना है, देखिए इसका है दो एक उन्नीस सौ पंचानवे, यानी कि मैक्सिमम एज छब्बीस साल होना चाहिए, यानी कि कांस्टेबल ड्राइवर के लिए। और वहीं पे फीमेल कैंडिडेट के लिए कितना होना चाहिए? इकतीस साल होना चाहिए अधिकतम एज। और देखिए फ्रेंड एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जान लेते हैं। देखिए अनरिजर्व ओबीसी के लिए कितना है? पाँच सौ रुपये है। और देखिए देखिए पाँच सौ रुपये किसके लिए है? अदर स्टेट के लिए है, यानी कि जो राजस्थान से बाहर है, जैसे कि बिहार है, यूपी है, छत्तीसगढ़ है, यानी कि अदर स्टेट जो है उसके लिए अनरिजर्व ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये है इसकी रजिस्ट्रेशन फीस। और वहीं पे देख सकते हैं एससी, एसटी और सहरिया ईबीसी राजस्थान के लिए चार सौ रुपये है। और वहीं पे अनरिजर्व ओबीसी के लिए चार सौ रुपये है। तो यानी कि जो राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए चार सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है और जो बाहर के स्टेट के हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये है। और देखिए इसको आप दो रूप में पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन मोड में और ई मित्र एप्लीकेशन के द्वारा। और देखिए फ्रेंड Rajasthan police constable की एलिजिबिलिटी क्या है। देखिए डिस्ट्रिक्ट पुलिस कैंडिडेट जो है वो बारह पास होना चाहिए, यानी कि हाई स्कूल पास या इक्विवेलेंट होना चाहिए। और वहीं पे आर ए सी यानी कि Rajasthan constable M B C battalion के लिए कैंडिडेट जो होना चाहिए वो हाई स्कूल पास होना चाहिए। और वहीं पे जो पुलिस टेली कम्युनिकेशन पोस्ट लेंगे उसके लिए ट्वेल्व पास होना चाहिए विद साइंस कैटेगरी में। और कौन से सब्जेक्ट से? फिजिक्स और मैथ या कंप्यूटर से होना चाहिए, जो टेली कम्युनिकेशन होना चाहिए। और देखिए वहीं पे जो कांस्टेबल ड्राइवर होंगे उनके लिए क्या होना चाहिए? उनके लिए तो पहली बात तो जो कैंडिडेट हो उनके पास परमानेंट ड्राइवरी लाइसेंस होना चाहिए, जो लाइट मोटर व्हीकल हो या हैवी मोटर व्हीकल के लिए। और देखिए जो लाइसेंस होना चाहिए वो जो लास्ट डेट होती है इसके फॉर्म अप्लाई करने के उसके एक साल पहले का होना चाहिए।
तो ये थी इसकी एलिजिबिलिटी थी Rajasthan police कांस्टेबल के लिए। और देखिए friend, Rajasthan police constable vacancy के बारे में डिटेल में जानते हैं, जो चौवालीस सौ अड़तीस पोस्ट है इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। देखिए इसमें जो पोस्ट है, चार पोस्ट है अलग अलग कैटेगरी में, जिसमें कि कांस्टेबल के लिए एरिया देखिए, नॉन ट्रांसपोर्ट के लिए कितना है वैकेंसी, पैंतीस सौ छत्तीस वैकेंसी है। वहीं पे टीएसपी ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए कितना है, छः सौ पच्चीस, यानी कांस्टेबल जनरल के लिए टोटल पोस्ट इकतालीस सौ इकसठ पोस्ट है। और वहीं पे देखिए कांस्टेबल टेलीकॉम के लिए कितने हैं, नॉन टीएसपी के लिए एक सौ चौवन पोस्ट और टीएसपी के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। और यानी कि टोटल जो कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन के लिए है एक सौ चौवन पोस्ट है। और देख सकते हैं कांस्टेबल जो ड्राइवर होंगे उनके लिए नॉन टीएसपी के लिए अड़सठ पोस्ट है और टीएसपी के लिए कितना है, बत्तीस पोस्ट, यानी कि कांस्टेबल ड्राइवर के लिए टोटल हंड्रेड पोस्ट पर एलिजिबल है। और देखिए जो कांस्टेबल बैंड सेक्टर के हैं उनके लिए टीएसपी के लिए कितना है, तेईस है, और वहीं पे टीएसपी के लिए ही है, कांस्टेबल बैंड के लिए, नॉन टीएसपी के लिए नहीं है, तो टोटल तेईस है। इस प्रकार टोटल कितनी वैकेंसियाँ आई है जो Rajasthan police कांस्टेबल के लिए, चौवालीस सौ अड़तीस पोस्ट। तो इसलिए फ्रेंड आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करिए, क्योंकि यही आपके लिए शानदार अवसर है ये यूनिफॉर्म पहनने का। और देखिए फ्रेंड, अब हम देखते हैं Rajasthan police कांस्टेबल के लिए जो फिजिकल स्टैंडर्ड है। देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड में क्या क्या है आप देख सकते हैं, मेल और फीमेल की जनरल एरिया में जो है, जनरल एरिया से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए देखिए मेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनकी हाइट कितना होनी चाहिए, एक अड़सठ सेंटीमीटर, और फीमेल कैटेगरी के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए हाइट। और वहीं पे देखिए शहरिया या ट्राइबल एरिया जो आदिवासी सेक्टर से बिलोंग करते हैं उनके लिए, उनमें मेल कैटेगरी के लिए कितना हाइट होनी चाहिए ये देख सकते हैं एक सौ साठ सेंटीमीटर, और फीमेल कैटेगरी के लिए कितना होना चाहिए, एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर। तो फीमेल तो एक सौ पैंतालीस होंगे ही जो आदिवासी लोग होते हैं। और यहीं पे देखिए चेस्ट कितना होना चाहिए जनरल एरिया में। जनरल एरिया का मतलब है कि जो गांव में होते हैं, शहर में होते हैं, ऐसे लोग। और जो शहरिया या ट्राइबल एरिया होते हैं, जो पहाड़ी एरिया में होते हैं, और यानी कि जो कम विकसित लोग होते हैं उनके लिए है। तो देख सकते हैं जनरल एरिया में जो होते हैं उनके लिए मेल कैंडिडेट होते हैं, उनके लिए चेस्ट कितना होना चाहिए, यानी यह जो उनका सीना होना चाहिए कितने इंच का होना चाहिए, वो सॉरी सेंटीमीटर में इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए मेल के लिए, और फीमेल के लिए कोई उसमें वो नहीं दिया है। और वहीं पे देखिए शहरिया एवं ट्राइबल एरिया के जो मेल हैं उनका चेस्ट कितना होना चाहिए, चौहत्तर से उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और देखिए वेट कितना होना चाहिए, वेट में देखिए फीमेल का वेट सैंतालीस पॉइंट फाइव यानी सैंतालीस के जी से कम नहीं होना चाहिए, और वहीं ट्राइबल एरिया के जो है उनका तिरालीस से कम नहीं होना चाहिए। और मेल का तो कोई वेट ही नहीं है, वो तो पचपन प्लस ऑलरेडी होते ही हैं जो भी डिफेंस सेक्टर में जाना चाहता है। और देखिए अब हम जानते हैं कि रनिंग फॉर कांस्टेबल जनरल यानी कि जो दौड़ की प्रक्रिया क्या है, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है। देखिए इसमें मेल कैटेगरी के लिए पाँच किलोमीटर इन ट्वेंटी फाइव मिनट यानी कि ट्वेंटी फाइव पच्चीस मिनट में पाँच किलोमीटर की रेस लगानी होगी मेल कैटेगरी के लिए। और फीमेल में वही पाँच किलोमीटर की जो रेस होगी पैंतीस मिनट में होनी चाहिए। और देखिए यहीं पे शहरिया और tribal S C S T sector के जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए कितना होना चाहिए, पाँच किलोमीटर की रेस आधे घंटे में होनी चाहिए यानी तीस मिनट में। तो फ्रेंड और देखते हैं आगे Rajasthan police constable selection process क्या है। देखिए इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या है। देख इसमें देखिए रिटन एग्ज़ाम होगा। रिटन एग्ज़ाम में देखिए कांस्टेबल जनरल के लिए एक सौ पचास क्वेश्चन होंगे और सिटी ड्राइवर के लिए यानी कांस्टेबल ड्राइवर के लिए एक सौ पचास होना चाहिए है क्वेश्चन। और वहीं पे देखिए जो कांस्टेबल बैंड है उनके लिए भी पचास। और देखिए पेट टेस्ट में इनका तीस नंबर होना चाहिए। और पीटी पीटी यानी कि फिजिकल जो ट्रेनिंग होती है उसके लिए देखिए तीस अंक मिलना चाहिए। और कांस्टेबल ड्राइवर के लिए पी बीस नंबर होनी चाहिए। और वहीं पे देखिए ये से कांस्टेबल जो बैंड है उनके लिए भी बीस अंक होना चाहिए। और देखिए एबिलिटी और ट्रेड टेस्ट में कांस्टेबल जनरल के लिए कुछ नहीं है और कांस्टेबल ड्राइवर के लिए तीस और सिटी यानी कांस्टेबल बैंड के लिए तीस अंक होना चाहिए। और देखिए एनसीसी और होम गार्ड जो है उनके लिए भी कांस्टेबल जनरल में बीस और कांस्टेबल ड्राइवर के लिए कुछ नहीं है और कांस्टेबल बैंड के लिए भी कुछ नहीं है। इस प्रकार टोटल।
दो सौ और इसमें भी कांस्टेबल जो जनरल होंगे वो दो सौ और कांस्टेबल ड्राइवर हैं उनको भी दो सौ नंबर और जो कांस्टेबल बैंड है पचास। तो फ्रेंड, अब हम Rajasthan police constable के एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए देखिए इसमें जो क्वेश्चन पेपर होगा वो पूरी तरह से एमसीक्यू बेस्ड होगा। क्या होगा? एमसीक्यू बेस्ड में होगा। और देखिए इसमें निगेटिव मार्किंग भी होगी, कितना होगी? वन फोर्थ होगी, यानी कि इसकी जो निगेटिव मार्किंग होगी वन फोर्थ होगी। और जो क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होगा वो दो लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। और इसकी जो एग्ज़ाम ड्यूरेशन होगी ये होगी टोटल टू आवर्स के, यानी कि दो घंटे का पेपर होगा। और देखिए फ्रेंड और देखिए फ्रेंड एग्ज़ाम पैटर्न में सब्जेक्ट नेम देख लेते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे। देखिए इसमें रीजनिंग होगी, रीजनिंग में logic and basic knowledge of computers, computer के भी होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे? ये होंगे साठ क्वेश्चन होंगे। और कितने अंक के होंगे? तीस अंक के, यानी कि एक क्वेश्चन जो है आधा मार्क के होगा। और वहीं पे देखिए जनरल नॉलेज, साइंस और करंट अफेयर्स के पैंतीस क्वेश्चन होंगे, एक एक नंबर के होंगे। और देखिए knowledge about crime against women, यानी कि जो महिलाओं के खिलाफ क्राइम होता है उसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए। चिल्ड्रन लीगल, जो बच्चों के लिए कानून होते हैं, प्रोविज़न है, रूल रेटिंग है, इसके लिए भी दस क्वेश्चन होंगे और एक एक अंक के होंगे। और उसी प्रकार ये राजस्थान का जीके भी आपको मालूम होना चाहिए। कितने क्वेश्चन होंगे राजस्थान से रिलेटेड? ये पैंतालीस क्वेश्चन होंगे और एक एक अंक के होंगे, टोटल पैंतालीस अंक के। इस प्रकार टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और कितने मार्क के होंगे? डेढ़ सौ अंक के। देखिए इसमें सबसे ज़्यादा राजस्थान जीके के हो गए, इसलिए राजस्थान स्टेट के लिए स्पेशल तैयारी करके जाएं ज़रूर आप। और देखिए फ्रेंड, Rajasthan police constable की सिलेबस क्या है? रीजनिंग है। रीजनिंग में क्या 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 आता है? देखिए logic, analogue, series, puzzle, test और clock, calendar, mirror, dice, cube और क्यूब, स्टेटमेंट, कैलकुलेशन और logical reasoning, word letter arrangement, Venn diagram, direction test और blood relation, coding, decoding, data data interpretation, non verbal reasoning और अर्थमेटिक रीजनिंग एवं माइस मिसलेनियस, ये होगा रीजनिंग में। और जनरल नॉलेज व जनरल साइंस एवं करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन होंगे।
इसमें क्या क्या होगा, करंट अफेयर होगा, इम्पोर्टेंट जो ऑर्गेनाइजेशन होती है, इंस्टीट्यूशन होगा, जियोग्राफी होगी, इकोनॉमिक होगा, फाइव ईयर प्लान जिसे पंचवर्षीय योजना कहते हैं, आर्ट एंड कल्चर और Indian polity, government, general science, human disease, famous personalities, game, sport, international movement और basic knowledge of computer and its application, cyber crime, ये सब आएगा जनरल नॉलेज में, जीके में आएगा और साइंस, ये सारे क्वेश्चन होंगे। और देखिए फ्रेंड, ये है इसका सिलेबस और इसको आप ज़रूर बहुत ध्यान से देखें, भले थोड़ा वीडियो बड़ी हो जाएगी लेकिन आपको पूरे फुल इंफॉर्मेशन मिलना ज़रूरी है। और देखिए राजस्थान है जीके क्या होना चाहिए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, कल्चर एवं art, fairs, festival, folk dance, custom, importance, tourism place, polity, climate, river, lakes, Rajasthan current affairs and miscellaneous miscellaneous होना चाहिए। तो ये सब राजस्थान के लिए होना चाहिए, यानी कि वहाँ के कल्चर क्या है, वहाँ कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं, कैसे फोक डांस होता है, जैसे कि घूमर डांस है, ये सब होना चाहिए। और कंप्यूटर नॉलेज में देखिए hardware, software, operating system, networking system, cyber security, MS office, virus, latest technology, ये सारे इंफॉर्मेशन आपको ज़रूर होना चाहिए। तो फ्रेंड आज की इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड एक बार तो फ्रेंड एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिए, बहुत स्लो मोशन में आप देखते जाइए। आपको जो भी जहां भी जिस फैक्ट की जानकारी लेना है उस पर पॉज करके आप देख सकते हैं और उसका शॉर्ट स्क्रीन भी ले सकते हैं। ये देखिए, ये टोटल जो भी जानकारियां हैं एग्ज़ाम पैटर्न के लिए। और देखिए फ्रेंड, ये है आपकी रनिंग फॉर कांस्टेबल जनरल, किसकी कितनी पाँच किलोमीटर की रन कितने मिनट में लेना ये है। और देखिए ये आपको फिजिकल इंफॉर्मेशन है, अलग अलग ऐसे एरिया से जो बिलोंग करते हैं कैंडिडेट। और देखिए फ्रेंड, ये जो चार कैटेगरी के पोस्ट है उसके लिए अलग अलग कितनी कितनी पोस्ट है उसके बारे में जानकारी है ये। और देखिए फ्रेंड, इसमें एलिजिबिलिटी क्या है, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस के लिए बारह पास मांगा है और एमबीसी बटालियन के लिए हाई स्कूल पास मांगा है, पुलिस टेलीकॉम के लिए हाई ओ ट्वेल्व पास होना चाहिए साइंस से, और जिसमें फिजिक्स और मैथ या कंप्यूटर ज़रूर होना चाहिए।
और उसी प्रकार जो कांस्टेबल ड्राइवर हैं उनके लिए लाइसेंस बहुत ज़रूरी है, वो भी एक साल पहले की होनी चाहिए। जो लास्ट डेट है इसकी एप्लीकेशन की है उसके एक साल पहले की होनी चाहिए। और इसमें देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ीस जो राजस्थान के हैं उनके लिए चार चार सौ रुपये है और जो राजस्थान से बाहर स्टेट के हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये है। तो ये है फ्रेंड, और मिनिमम एज और मैक्सिमम एज दिया है। और देख लेते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि फ्रेंड ये जो स्टार्ट हो रहा है फॉर्म ये दस नवंबर से शुरू हो रहा है, यानी कि आज से शुरू हो रहा है और इसकी लास्ट डेट क्या है, तीन दिसंबर 2021 है। और देखिए इसमें जो Rajasthan police constable की एग्ज़ाम डेट होगी वो दिसंबर से एग्ज़ाम होने लगेगा और जनवरी 2022 तक होगा। तो फ्रेंड इसमें ज़्यादा टाइम आपको प्रिपरेशन के लिए नहीं होगा, इसलिए आप अभी से तैयारी करिए और एकदम रिवीजन तो बहुत ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड, आज का सेशन कैसा रहा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और फ्रेंड आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए इसी प्रकार के latest vacancy की जानकारी के लिए। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नई वैकेंसी की जानकारी लेकर। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching. Video को अधिक से अधिक लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।